नमस्कार भाइयों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Sachai ki Khoj में। आज हम बात करेंगे हिंदुत्व के बारे में। जी हाँ, हिंदुस्तान के हिंदुत्व के बारे में, क्योंकि भारत के टुकड़े होना संभव है, दंगा होना भी संभव है, जातिवादी पर विवाद होना संभव है। क्योंकि बिहार राज्य के इस समय जो शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर जी हैं, उन्होंने आज करोड़ों हिंदू भाइयों के ऊपर एक सवाल खड़ा किया है। उन्होंने हिंदुओं का पवित्र और सच्चाई का ग्रंथ Ramcharitmanas का तिरस्कार किया है। हालाँकि सभी को पता है कि युगों युगों से यह Ramcharitmanas हिंदुओं का मार्गदर्शक बनती हुई चली आ रही है। और तो और बिहार राज्य के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का कहना है कि उन्हें कुछ पता ही नहीं है कि शिक्षा मंत्री ने क्या कहा है। आखिर शिक्षा मंत्री हिंदुस्तान में जातिवाद का जहर फैलाना चाहते हैं क्या? क्योंकि शिक्षा मंत्री का मतलब होता है पढ़ा लिखा नेता। क्योंकि जब शिक्षा मंत्री ही ऐसी अपमानजनक बातें करेंगे तो हमारी जनता और देश की युवा पीढ़ी पर इसका कितना गलत असर पड़ेगा। Ramcharitmanas पर सवाल उठाना, इसका मतलब है भगवान पर सवाल उठाना। और जब भगवान पर सवाल उठेगा तो हिंदू क्या शांत बैठेगा? फिर देश में दंगा फसाद होगा। शायद शिक्षा मंत्री यही चाहते हैं, क्योंकि उनको तो पॉलिटिक्स से मतलब है, ना कि जनता और देश से। क्योंकि इन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान बोला है कि Ramcharitmanas में नफरत के अंश हैं। इसका क्या मतलब है? हमारे भारत देश में कई विद्वान लोग हैं जिन्होंने Ramcharitmanas कई बार पढ़ी होगी, लेकिन आज तक ऐसी किसी बात का कोई वर्णन नहीं किया है। इनके कहने का मतलब Ramcharitmanas अभिशाप है क्या? जबकि हमारे इंडिया बॉर्डर पर लाखों सैनिक दिन रात पहरा देते हैं ताकि हम सुरक्षित और सुकून से रह सकें। हम नेता को क्यों चुनते हैं, क्यों वोट देते हैं? ताकि वो हमारा और हमारी आने वाली पीढ़ी का ख्याल रखे और सच्चाई की तरफ ले जाए, ना कि उनको अंधेरे की तरफ ले जाए। हालाँकि हमारे देश को मेरा भारत महान कहा जाता है, जबकि भारत के भारतवासी ही देश में फूट डालने वाली और लोगों को दिलों को ठेस पहुंचाने वाली बात करेंगे तो देश कैसे महान होगा? आपको क्या लगता है, चंद्रशेखर को करोड़ों हिंदुओं से माफ़ी मांगनी चाहिए या अपने मंत्री पद से इस्तीफा देना चाहिए? आप अपनी राय नीचे कमेंट के रूप में अवश्य दें।